सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और घर पे मन से पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं KUMARI PRIYANKA आ गई हूँ कक्षा तीन की HINDI लेकर। बच्चों, आज हम सभी पाठ तीन के जो प्रश्न हैं उन्हें करेंगे और बहुत कुछ सीखेंगे। चलो प्रारंभ करते हैं। आज का प्रश्न है रूठना मनाना, ठीक है? यानी कि जब बूढ़ी अम्मा उड़ी जा रही थी आसमान के साथ तो उन्होंने आसमान को हर तरह से मनाने की कोशिश की होगी, है ना? उन्होंने आसमान से बहुत सारी बातें कही होंगी ताकि आसमान उन्हें नीचे छोड़ दे, लेकिन आसमान ने तो उन्हें नहीं छोड़ा। चलो देखते हैं कि उन्होंने क्या-क्या कहा होगा। तो बच्चों, बूढ़ी अम्मा ने घबरा कर आसमान से क्या कहा होगा? बूढ़ी अम्मा ने घबरा कर आसमान से कहा होगा, छोड़ दे बेटा, मैं गिर जाऊंगी। क्या कहा होगा बूढ़ी अम्मा ने? छोड़ दो बेटा, मैं गिर जाऊंगी। बच्चों, ये जो चिन्ह होता है ना, इसे विस्मयादि बोधक का चिन्ह कहते हैं, यानी साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन। ये साइन हम क्यों प्रयोग करते हैं? तो इस जो ये जो चिन्ह है इसका प्रयोग हम किसी भाव को प्रदर्शित करने के लिए करते हैं, किसी भाव को बताने के लिए कहते हैं। जैसे क्रोध का भाव है ना, गुस्सा, गुस्सा का भाव हो गया, या फिर अगर हम रिक्वेस्ट करते हैं, किसी से विनती करते हैं तो उसका भाव, फिर अगर हम खुशी व्यक्त करते हैं तो उस भाव को भी प्रयोग प्रकट करने के लिए हम विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। ठीक है बच्चों, तो इस वाले प्रश्न का उत्तर हम किस प्रकार करेंगे कि बूढ़ी अम्मा ने घबराकर कहा होगा, छोड़ दो बेटा, मैं गिर जाऊंगी, है ना। उसके बाद है गिरगिरा कर। गिरगिराना मतलब क्या होता है? किसी के सामने विनती करना। तो बूढ़ी अम्मा ने गिरगिरा करके, विनती करके क्या कहा होगा आसमान से? छोड़ दे मुझे, अब से मैं तुझे नहीं मारूंगी। क्या कहा होगा बूढ़ी अम्मा ने? छोड़ दे मुझे, अब से मैं तुझे नहीं मारूंगी। गुस्से से बूढ़ी अम्मा ने क्या कहा होगा बच्चों? गुस्से से बूढ़ी अम्मा ने कहा होगा, चल छोड़ मेरा झाड़ू। ठीक है, बूढ़ी अम्मा ने गुस्से से कहा होगा, चल छोड़ मेरा झाड़ू। ठीक है, उसके बाद है तरकीब सूझने पर। तरकीब का मतलब होता है उपाय। जब बूढ़ी अम्मा को आइडिया आया, एक उपाय सूझा, तो उन्होंने क्या सोचा होगा, क्या कहा होगा? अरे वाह, चांद पे जाकर बैठ जाती हूँ। बूढ़ी अम्मा ने क्या कहा होगा बच्चों? अरे वाह, चांद पर जाकर के बैठ जाती हूँ। तो बच्चों, इस प्रकार से आपने आज सीखा कि बूढ़ी अम्मा ने घबरा कर, गिड़गिड़ा कर, गुस्से से, तरकीब सूझने पर क्या-क्या कहा। ठीक है बच्चों, तो आज की कक्षा में इतना ही। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Keep study and thank you so much.